वित्तमंत्री निर्मला सिता रामन जी को और उनकी पूरी टीम को बहुत बहुत बधाई देता हूँ बजेट में जिन नए रिफॉर्म्स का एलान किया गया है वो अर्थव्यवस्ता को गती देने देश के प्रत्यक नागरिक को आर्थिक रुप से ससक्त करने और इस दसक में अर्थव्यवस्ता की नीव को मजबूत करने का और गती देने का काम करेंगे रोजगार के प्रमुक्षेत्र होते हैं एग्रिकल्चर, इंफरस्रक्चर, टेक्स्टाईल और टेक्नोलोजी एम्प्लोइमेंट जनरेशन को बढ़ाने के लिए इन चारों पर इस बजेट में बहुत जोड दिया गया है किसान की आयद दोगुनी हो इसके प्रयासों के साथ ही सोला एक्षन पॉइंक्स बनाए गए हैं जो ग्रामिन शेत्र में रोजगार को बढ़ाने का काम करेंगे बजेट में क्रिशिक शेत्र के लिए इंटिग्रेटेड एप्रोच अपनाई गई है जिससे परामपरागत तोर तरीकों के साथ ही होटिकल्चर, फिशरीज, एनिवल हस्बंडरी ऐसे एक शेत्रों में बैल्व एडिशन बढ़ेगा और इससे भी नवजवानों के लिए रोजगार के नए आउसर पैदा होंगे ब्लू एकानामी के अंतरगत युवाओं को फिस्ट प्रोसेसिंग और मार्केटिंग छित्र में भी नए आउसर मिलेंगे टेक्निकल टेक्स्टाइल के लिए नए मिशन की गोश्णा हुई है मैन मेड फाइबर को भारत में प्रोडूस करने के लिए उसके रो मोट्यूरल के ड्यूटी स्ट्रक्चर में रिफार्म किया गया है इस रिफार्म की पिछले तीन दसकों से मांग हो रही थी आउश्वान भारत योजना ने देश के हेल्थ सेक्टर को नया विस्तार दिया है इस सेक्टर में हुमन रिसोर्स उसके डेवलप्मेंट डॉक्टर हो नर्स हो एटेंडेंट हो इसके साथ ही मेडिकल डिवाइस मेनिफेक्टिन का बहुत बड़ा स्कोप बना है इसे बढ़ाने के लिए सरकार द्वारा अनेक नए निर्णे लिए गए हैं टेक्नलोजिक एक शेत्र में एम्प्लोमेंट जनरेशन को बढ़ावा देने के लिए इस बजेट में हमने अनेक योजनाब्द रूप तरीके से प्रयास किये हैं नए स्मार्ट सिटीज हो इलेक्ट्रानिक मैनुफेक्टरिंग हो डेटा सेंटर पार्स हो बायो टेक्नलोजी और कॉंट्रम टेक्नलोजी जैसे खेत्रों के लिए आवसे जो भी पॉलिस इनिसिटिफ लेने चाहिए वो लिए गए हैं इसके द्वारा भारत ग्लोबल वैल्यू चेन का एक अभिन्न अंग बनने की तरफ मजबूती से आगे बढ़ेगा बजेट में युवाओं के स्किल डेवलेप्मेंट को लेकर भी कि इस बात पर बल दिया गया है कि जिस प्रकार के आधुनिक भारत के निर्माण में जो जो स्किल की जरुरत है उस फोकस को बल दिया जाएगा और स्किल में भी एरिया को फोकस करने के कॉमिनेशन पर बल दिया जाएगा जैसे डिगरी कोर्सेज में entrepreneurship, local bodies में, internship और online degree courses की भी व्यवस्ता का एलान किया गया है बारत से जो युवा नोकरी के लिए विदेश जाना चाहते हैं उनके लिए bridge courses की व्यवस्ता भी की जा रही है export और MSME sector employment generation को drive करता है budget में export बढ़ाने के लिए अनेक नई गोशनाओं के साथ साथ हर district को export hub बनाने की दिशा में एक बहुत बड़ा महत्वा कांची योजना का इसमें निरने लिया गया है छोटे उद्यमों की financing के लिए भी कई नई पहल हुई है आदुनिक भारत के लिए आदुनिक infrastructure का बहुत ही महत्व है infrastructure का खेत्र भी employment generation का बहुत बड़ा अधार होता है यह सब कोई जानते हैं सो लाग करोड रुपिये से पैंसर सो प्रोजेक्स का निर्मान बड़े पहमाने पर रोजगार के अवसर तो बढ़ाएगा देश के विकास के हर क्षेत्र को वो एक नई ताकत देगा National Logistic Policy से भी व्यापार, कारोबार और रोजगार तीनों क्षेत्रों को लाब होगा देश में सो एरपोर्ट विक्षित करने का लक्ष सामान ये मानवी की हवाई उडाइन को नहीं उचाई देगा भारत के परेटरन सेक्टर के लिए ये इन्फा सेक्टर बहुत आवशक है और टूरिजम से कम पुझी निवेश से अधीक रोजगार की अधीक इनकम जेनरेशन की संभावनाय होती है इन्फा सेक्टर के सेत्र में हम स्टार्ट अप्स के जरिये और प्रोजेक्ट डेवलप्मेंट के जरिये युवा उर्जा को नई ताकत देंगे टैक्स स्ट्रक्चर में मुलभूत बढ़लाओं के कारण भारत में अनेक सक्टर्स में वेल्यू एडिशन की संभावना भी बढ़ेगी एंप्लोईमेंट के लिए इन्वेस्टमेंट सबसे बड़ी आवशक्ता होती है और प्रमुख ड्रावर होता है इस दिशा में कुछ अइत्याजिक कदम उठाए गए है बॉन्ड मार्केट को मजबूत करने के लिए और इन्फा स्टर्चर की लॉन्टरम फाइनसिंग के ल रहे हैं डिविडेंट डिस्ट्रिबिशन टैक्स डीडीटी उसको हटाने के कारण कंपनियों के हाथ में 25,000 करोड रुप्या आएंगे जो उनको आगे इन्वेस्टमेंट करने में मदद करेंगे बाहर के निवेस्टम भारत में आकर्शित करने के लिए विभिन टैक्स कंसेशन भी इस बजेट में दिये गए हैं स्टार्ट अप्स और रियल एस्टेट के लिए भी टैक्स बेनिफिट दिये गए हैं ये सभी फैसले अर्थ ववस्ता को तेजगती से बढ़ाने और इसके जरिये युवाओं को रोजगार के नए अफसर उप्लब्द कराएंगे अब हम इनकम टैक्स की ववस्ता में विवाज से विजवाज के सफर पर चल पड़े हैं हमारे कंपनी कानुनों में जो भी कुछ सिविल नेचर की गलतियां होती है और उसमें कई सानों से क्रिमिनल एलिमेंट है एक प्रकार से परेशानी का कानण है सामन्य नागरी को उन्हें अब डी क्रिमिनलाइज करने का एक बहुत बड़ा फैसला किया गया है इसके साथ साथ टैक्सपेर चार्टर के ढ़्वारा टैक्सपेर के अधिकारों को सपस्ट किया जाएगा दुनिया में शायद बहुत कम देश ऐसे हैं जहां पर टैक्सपेर चार्टर की कलपना की गई है भारत आज एक प्रगतिशिल कदम उठा रहा है MSME से जुड़े छोटे उद्धमियों पर हमारी सरकार ने हमेशा भरोसा किया है हम नागरीकों पर विश्वास करने माली सरकार है अब 5 करोड रुपिय तक के टर्न ओवर पर audit की आवश्यक्ता नहीं होगी Chartered Accountant के Certificate की जरुप नहीं पड़ेगी पहले ये सीमा एक करोड रुपिय तक ही थी अब इसे पांच करोड कर दिया गया है एक और पड़ा फैसला Depositors Insurance को लेकर हुआ है बैंकों में और ये खास करके मद्यमबर के लिए होता है निम्न मद्यमबर के लिए होता है वो अपने जीवन की पूझी को बचा के रखता है और कभी संकट में पढ़ जाता है बैंकों में उनका पैसा सुरक्षित है ये विश्वात दिलाने के लिए अब Deposit Insurance की सीमा एक लाख रुपिय से बढ़ा कर पांच लाख रुपिय कर दी गई है मतलब की एक प्रकार से जो छोटे Depositors होते है 98 to 99% लोग इससे सुरक्षित हो जाएंगे Minimum Government Maximum Governance की commitment को इस बजेट ने और मजबूत किया है Faceless Appeal का प्रावधान Direct Tax का नया और सरल स्ट्रक्चर Disinvestment पर जोड Auto Enrollment के जरिये Universal Pension का प्रावधान Unified Procurement System की और बढ़ना ये कुछ ऐसे कदम है जो लोगों की जिन्दिगी मेंसे सरकार को कम करेंगे नागरिकों की शक्ती बढ़ाएंगे समाज ताकतवर होगा और उनकी Ease of Living को Ease of Living के हमारे मकसद को कई कदम आगे ले जाएगा Maximum Governance की दिशा में एक लाख ग्राम पंचायतों में अंगनवाडी, स्कूल, हेल्थ और वेल्नेर्ज सेंटर एवं पुलिस टेशन को ब्राण बेंट कनेक्टिविटी से जोड़ना एक एहत्यासिक शुरुवात होगी और इसके दूर सुदूर के छोटे गाउं में भी लॉंग डिस्टरंस एजुकेशन के द्वारा गरिब से गरिब बच्चे को, आदिवासी बच्चे को, दलित बच्चे को अच्छे से अच परिशाय देनी होती हैं, नोकरी के लिए साल में ट्रावेलिंग करता है, अपने गाउं से सेंकडो किलोमेटर दूर एक्जाम देने जाता है, बार बार वो एंट्रंस नोकरी के लिए परिशाय देता रहता है, इस वेवस्ता को बदल कर अब नेशनल रेकूर्ट्मेंट गए ऑनलाइन और वो भी डिस्ट्रिक्ट में कॉमन एक्जाम के जरिये नियुक्त की जाएगी एक ही एक्जाम होगी बैंक वाला भी उसका उपयोग कर सकता है रेलिवे वाला भी उपयोग कर सकता है सरकारी अन्य विभाग भी उपयोग कर सकते हैं इसके कारण विवकों को ब बार बार अपना समय इस काम में नहीं लगाना होगा। किसानों के लिए अपने उत्पादों को सही तरह से मार्केट कमने और ट्रांस्पोर्ट के लिए किसान रेल और कुरुशी उडान के द्वारा नई व्यवस्ता बनाई जाएगी। मुझे विश्वास है कि ये बजेट इनकम और इन्वेस्टमेंट को बढ़ाएगा, डिमांड और कंजम्शन को बढ़ाएगा, फाइनेंशल सिस्टम और क्रेडिक फ्लो में नई स्फूर्ति लाएगा। ये बजेट देश की वर्तमान आवश्रक्ताओं के साथ ही इस दसक में बविश्य की आपेक्षाओं की भी पूर्ति करेगा। मैं एक बार फिर देश को, निर्मलाजी को और वित्रमंत्रालाई की टीम को इस बजेट के लिए बहुत बहुत बधाई देता हूँ, बहुत बहुत धन्यवाद। झाल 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 के लिर सक बजेशने लिए कि एक बहुत के लिए आपेक्षाओंस